नमस्कार, मैं Raghunath Prasad आज कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे कैंडिडेट्स के लिए अड़सठवीं बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन के PT exam combined competitive exam के सिविल सर्विसेज के पीटी एग्ज़ाम का जो नोटिफिकेशन कल जारी हुआ है उसकी चर्चा कर रहा हूँ। मैं कैंडिडेट से अनुरोध करूँगा कि जो ऑथराइज्ड वेबसाइट है B P S C dot B I S dot N I C dot in, इस पर जाएं और एक एक पंक्ति को, नोटिफिकेशन की एक एक पंक्ति को ध्यान से देखें। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ कि कल मुझे एक कैंडिडेट ने फ़ोन किया और चूँकि अभी रिजल्ट आया है सड़सठवीं बीपीएससी के पीटी का, उस कैंडिडेट का क्वालिफाइंग रिजल्ट में नाम है। उन्होंने अपनी समस्या बतलाई कि उनके पास जिस साल का ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट मांगा गया था, जिस फाइनेंशियल ईयर का, वो नहीं है, उसके एक पहले वित्तीय वर्ष का है, उसके बाद के वित्तीय वर्ष का है। मैंने कहा कि आपने एडवर्टीजमेंट तो पढ़ा होगा। कहा कि मैंने उस वक्त पूरा ध्यान नहीं दिया, मैंने क्लेम तो कर दिया लेकिन उस वित्तीय वर्ष का नहीं है। मैंने उन्हें बतलाया कि ये तो दिक्कत होगी आपको, लेकिन मैंने पूछा कि आपको कितना मार्क्स आया है, तो उन्होंने कहा कि 112 है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अनरिजर्व कैटेगरी का 113 कट ऑफ है और ईडब्ल्यूएस का 109। तो इसीलिए मैं कैंडिडेट से को यह सलाह दूंगा कि एक एक पंक्ति को पढ़ें और एक नोटबुक पर एक एक स्टेप आप लिख लीजिए, ताकि फॉर्म भरते समय, रजिस्ट्रेशन करते समय आपको कोई कठिनाई नहीं हो। 25 नवंबर से एप्लीकेशन भरने की प्रक्रिया शुरू हो रही है, जो 20 दिसंबर तक चलेगी। दो सौ इक्यासी वैकेंसीज है डिफरेंट विभागों के लिए, लेकिन प्रिलिमिनरी टेस्ट से पहले जो भी वैकेंसीज आएगी मैं समझता हूं कि उसे जोड़ा जाएगा। आवेदकों की संख्या को देखते हुए एग्जामिनेशन कितने शिफ्ट में हो इस पर निर्णय लिया जाएगा आयोग के द्वारा। पहली बार आयोग ने एक ऑप्शन दिया है, तीन ऑप्शन कैंडिडेट्स को निगेटिव मार्किंग के संबंध में, जिस ऑप्शन में सबसे ज़्यादा कैंडिडेट्स का चॉइस आएगा, मत होगा, उसके अनुसार निगेटिव मार्किंग की व्यवस्था बीपीएससी पहली बार करेगा। क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन चाहिए किसी भी स्ट्रीम में। ला, लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन के बाद 10 दिन तक एडिट करने का ऑप्शन आएगा। संभावित जो पीटी परीक्षा की तिथि है वो 12 फरवरी 23 है और इसका रिजल्ट 27 मार्च 23 को संभावित है। मेंस एग्जामिनेशन का डेट संभावित है 12 मई 2023 और रिजल्ट 26 जुलाई 23, जो मैंने देखा सर्च करके, लेकिन मैं बार बार कहूँगा कि ऑथराइज वेबसाइट को ज़रूर देखें। इंटरव्यू का बतलाया जा रहा है कि 11 अगस्त तेईस से शुरू होगा। फाइनल रिजल्ट इसका 9 अक्टूबर तेईस को आएगा। सिलेक्शन का जो प्रोसेस होगा, प्रिलिमिनरी टेस्ट सिर्फ स्क्रीनिंग होगा और फाइनल मेरिट लिस्ट मेंस और इंटरव्यू के मार्क्स को मिलाकर होगा। प्रिलिमिनरी टेस्ट 150 क्वेश्चन होंगे, सभी होंगे ऑब्जेक्टिव मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, दो घंटे का समय होगा। मैं मेंस के की जो वैकेंसी, माने ये इस एडवर्टीजमेंट के लिए जो वैकेंसी है उसके दस टेन टाइम्स कैंडिडेट मेंस के लिए चुने जाएंगे। और जैसा कि हम लोगों को जो जानकारी है वो जो आयोग का निर्णय होता है उसके अनुसार सीट्स के उतने गुना में जो उनका डिसीजन होगा वो इंटरव्यू के लिए कॉल किए जाएंगे अपेक्षित संख्या में, वो भी कैटेगरी वाइज। पीटी में जो मार्क्स आएगा वो जोड़ा नहीं जाना है। मेंस के बाद इंटरव्यू होगा, दोनों के मार्क्स को जोड़कर ही फाइनल रिजल्ट आएगा। मेंस में जो पेपर होते हैं, एक तो हिंदी होगा कंपलसरी जो 100 नंबर का होगा और ये क्वालिफाइंग होगा, इसमें 30 नंबर सभी कैंडिडेट को लाना अनिवार्य है। यदि किसी कैंडिडेट को 30 से कम आया तो चाहे कितना भी मार्क्स हो उनको जनरल स्टडीज़ के दोनों पेपर में और ऑप्शनल में वो बाहर हो जाएंगे मेरिट लिस्ट से, इसीलिए सावधानी बरतनी है। जनरल स्टडीज़ का दो पेपर होगा, वन और टू, जो दोनों तीन तीन सौ अंक के होंगे, और एक ऑप्शनल पेपर होगा वो भी तीन सौ का। इस प्रकार नौ सौ अंक का होगा मेंस, जिसके आधार पर इंटरव्यू के लिए सिलेक्शन होगा। इंटरव्यू एक सौ बीस अंकों का है और उसके बाद जो इंटरव्यू के बाद जो फाइनल रिजल्ट होगा वो मेरिट लिस्ट उस पर तैयार होगा। अब आप ये फॉर्म भरते वक्त ये ध्यान रखेंगे कि ईमेल आईडी की ज़रूरत आपको पड़ेगी, मोबाइल नंबर, मेरे ख्याल से ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर ऐसा दीजिए जो आप चेंज ना करें पूरी प्रक्रिया के अंतर्गत। जो फ़ोटो रिक्वायर्ड होगा, फी का निर्देश आप देख लीजिए, रिजर्वेशन कैटेगरी के लिए जो सर्टिफिकेट का डिमांड है, रिक्वायरमेंट है, उसको देख लीजिए। मैं स्पेशली अलर्ट करना चाहूँगा बीसी और ईबीसी कैंडिडेट को, चूँकि हर आयोग में बिहार में सबसे ज़्यादा जो कन्फ्यूजन होता है बीसी ईबीसी में, और कैंडिडेट कहेंगे कि साइबर कैफ़े ने गलती कर दी। साइबर कैफ़े की गलती से कोई मतलब नहीं है, आप स्वयं संतुष्ट हों कि आप किस कैटेगरी में हैं और उसके अनुसार ही क्लेम करें और वो सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। और सारे स्टेप बाय स्टेप आप सही से फॉर्म भरेंगे ताकि कोई दिक्कत नहीं हो। सिलेबस को खूब अच्छे से देख लें, पीटी का भी और मेंस का भी, और साइड बाय साइड दोनों तैयारी आपको करनी होगी, चूँकि समय बहुत कम रहता है, इसलिए पीटी और मेंस की तैयारी साथ करें। आप तैयारी कर रहे हैं। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पर लाइक करें, और शेयर करेंगे अपने कॉन्टैक्ट्स में। अब तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। आप सभी लोगों के लिए शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय हिंद।